किसे स्टोरीज सुनना नहीं पसंद? I am sure everyone loves listening to stories. अब चाहे वो दादी नानी के थ्रू सुने, मम्मी पापा से सुनने मिले या फिर science and fun की एनिमेशन से। इसी ट्रेंड को ध्यान रखते हुए today we will listen to the story of Iswaran the storyteller. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 9th का chapter which is Iswaran the storyteller. अब सबको लगता है story telling is a piece of cake, but ऐसा नहीं है। स्टोरी टेलिंग जो है ना, it's like a magical journey, जहां पर वर्ड्स हमारे दिमाग में बनाते हैं ढेर सारी pictures which ultimately makes us laugh, cry, या फिर कई बार तो हम डर के मारे सो भी नहीं पाते हैं। आर के लक्ष्मण की जो ये स्टोरी है हमें इलेबोरेट करती है इस पर्टिकुलर आर्ट फॉर्म के बारे में। Now in this story we have two characters, Mahendra जो कि एक सुपरवाइजर है और अपने काम के सिलसिले में उन्हें अक्सर एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल भी करना पड़ता है। अब इतने चैलेंजिंग जॉब में महेंद्र वाज सुपर कंफर्टेबल। क्यों, ऐसा कैसे? Because he had a secret weapon, और वो वेपन था ईश्वरन, उनका cook. Yes, the second and the main character of this story. Iswaran was an amazing storyteller और उसे शौक था तमिल थ्रिलर्स पढ़ने का। जब भी उसे टाइम मिलता था अपने काम से, वो हमेशा तमिल थ्रिलर्स ही पढ़ता था और एक छोटे से सिंपल से इंसिडेंट को भी अपने एक्सप्रेशंस एंड बॉडीली जेस्चर से थ्रिलिंग और एक्साइटिंग बना देता था। अब जस्ट इन केस उसे एक उखड़े हुए पेड़, जिसे हम कहते हैं अपरूटेड ट्री, इसको डिस्क्राइब करना होता था, he would say, मैं एक सुनसान रास्ते पर जा रहा था जहां मैंने एक बड़े से जानवर को रोड पर पड़े देखा। मैं जैसे ही उसे देखने आगे बढ़ा, वो तो एक मामूली सा गिरा हुआ पेड़ निकला। और इस तरह से वो सुनने वाले के लिए एक सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट बन जाता था और महेंद्र उसके इसी आर्ट का फैन था। अब यहाँ से हमें ये तो आइडिया लग गया है कि Iswaran was not just a cook but also an amazing storyteller. उसके एंटरटेनमेंट का एक प्राइमरी सोर्स था। So one day he narrated an incident about a mad elephant to Mahendra. और उस टाइम पर, उस पर्टिकुलर इंसिडेंट के टाइम पर Iswaran he was studying in high school. तो वो किस तरह से नरेट करता है, it is an amazing portion to listen. एक दिन जब सभी बच्चे स्कूल ग्राउंड में खेल रहे थे, एक जंगली हाथी एंटर करता है स्कूल के कैंपस में, और कैसे? By breaking the walls. सारे बच्चे और teachers they ran to the roof of the building to save their lives. That the mad elephant he looked at him, और कैसे? अपनी रेड आईज से, who was ready to attack on him. लेकिन ईश्वरन इस क्रूशियल सिचुएशन में भी उसने अपने पेशेंस को लूज नहीं किया। He took a cane from one of his teacher and went near the elephant. और जैसे ही वो एलिफेंट के पास गया, he gave a sudden kick to the elephant's third toe nail, कि एलिफेंट वहाँ पर अनकॉन्शियस हो गया, बेहोश हो गया and he fell to the ground. लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हमें किसी तरीके का एनिमल अब्यूज दिखाया गया है। It was out of self defence. तो थोड़ी देर बाद एक वेट को बुलवाया गया and after two days after the elephant's treatment it was released in the nearby jungle. तो बहुत ही छोटे और सिंपल इंसिडेंट को आर्टिस्टिक वे में प्रेजेंट करना iswaran के लिए कोई बहुत डिफिकल्ट काम नहीं था। अब एक दिन इसी तरह से iswaran ने अपने मास्टर से पूछा if he could make a special dinner. Why? Because कुछ तो उस दिन ऑस्पिशियस डे था। Because he was an amazing cook, तो उसने एक डिलीशियस सी मील प्रिपेयर किया, but then he dropped a bombshell. एक भयंकर सा बॉम्ब वहाँ पर ब्लास्ट किया। He said that the place where they were living, जहाँ वो रह रहे थे, it was once a burial ground. यहाँ पर पहले दफनाया जाता था लोगों को। And he told that he had seen a spirit on a full moon night, कि उसने एक आत्मा को देखा है। एंड द घोस्ट वो अपने साथ क्या कैरी कर रही थी? An unborn baby. इससे महेंद्र को इतना डर लगा, इतना डर लगा कि सोते वक्त उसको तरह तरह की आवाजें सुनाई देने लगी। He could hear a crying sound of a woman. कहाँ पर? Outside his window. और डर के मारे जब उसने देखा, he could visualize the spirit of the woman. उसको बिल्कुल वही औरत वहाँ पर दिख रही थी, holding a bundle in her hands. और पहले तो उसे लगा कि यार ये सब कुछ नहीं है, मेरा बस सुपरस्टिशन है, मेरे दिमाग का खेल है और कुछ नहीं। एंड ही स्लेप्ट पीसफुली, आराम से वो सो गया। But the next morning iswaran ने जब फिर से महेंद्र से ये क्वेश्चन पूछा about whatever he had seen the last night, लेकिन महेंद्र इतना डरा हुआ था कि उसने ये कॉन्वर्सेशन भी पूरी नहीं की। वो फटाफट से ऑफिस के लिए निकला to resign from his job and leave that haunted place the very next day. Hello, my amazing Gen Zs and my lovely students. Welcome to Science and Fun. Welcome to your English session. I am Deepika, your English educator, and I hope आपको चैप्टर का तो एक अच्छा सा ओवरव्यू मिल चुका होगा बाय दी अमेजिंग एनिमेशन जो अभी आपने देखी।
लेकिन ये तो सिर्फ एक समरी आपको मिल चुकी है, ऑल्दो वहाँ पर मैंने सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स, सारे इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स भी नरेट किए हैं, बहुत अच्छे से आपको प्रेजेंटेड है, जिससे कि स्टोरी तो आप बिल्कुल नहीं भूलने वाले हो। अब बिल्कुल इधर से उधर अपनी मिक्सड अप स्टोरीज नहीं बनाओगे आपके एग्जाम में, because you get a lot of chapters there, right. लेकिन हम लोग लाइन बाय लाइन इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे along with some important questions and PYQs as well. तो वीडियो को आपको एंड तक देखना है, सिर्फ समरी देखकर नहीं छोड़ देना है, बिकॉज लास्ट मोमेंट के लिए तो it's the perfect, uh, video, but then एक आपको इन डेप्थ एनालिसिस के लिए चैप्टर का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन भी हम यहाँ से देंगे। सो स्टोरी टेलिंग के बारे में हमने थ्रू आउट इस चैप्टर के बारे में बात की थी, अगर आपने ओवरव्यू लिया है अच्छे से तो स्टोरी टेलिंग के आर्ट पर हमने बात की थी। Also this chapter gives the message that the unnatural world of ghosts and spirits, जो हम ये सोचते रहते हैं ना भूतों के बारे में, स्पिरिट्स के बारे में, ये हमें चैप्टर समझाता है। It's merely figment of our imagination, बस हमारी इमेजिनेशन होती है, हम ही दस चीज़ें इमेजिन करते हैं। जैसे कि आपने किसके केस में देखा था, महेंद्र के केस में देखा था। सबसे पहली तो बात ये थी कि Mahendra was not a person जो भूतों से डरे, लेकिन iswaran के स्टोरी टेलिंग के आर्ट में वो ऐसा फंसा, उसको भी इमेजिन करना पड़ गया था ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल घोस्ट्स को, राइट, जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो यहाँ पर if we allow our hidden fears to take concrete shape and start believing in ghosts and spirits, our life would get disturb. तो अगर यार अपना काम छोड़कर हम इन सब चीज़ों को रियल मानने लगेंगे, बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो जाएँगे इन चीज़ों को लेकर, तो हमारा काम अल्टीमेटली अफेक्ट करेगा। जैसा कि आपने चैप्टर में देखा था कि महेंद्र ने फाइनली रिजाइन कर दिया और उस जगह को छोड़कर वो चला गया, अपनी अच्छी खासी जॉब उसने छोड़ दी। Mahendra was good at his job as a supervisor but had to quit because he allowed his fears to overpower his rational self, because उसने अपने डर को बड़ा कर दिया था अपने रैशनल सेल्फ से भी ज्यादा। रीजनिंग उसने नहीं की, सही या गलत वो नहीं पहचान पाया, and ultimately it led to his downfall और वो वहां से जॉब छोड़कर चला गया। ठीक है, तो अपनी लाइफ का उसने इतना बड़ा डिसीजन एक छोटी सी स्टोरी के बेसिस पर ले लिया। तो हम चैप्टर को इन डेप्थ समझेंगे यहाँ से। The story was narrated to Ganesh by a young man, Mahendra by name. Now, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, कई बार हमसे एमसीक्यू में पूछ लिया जाता है कि जो ये स्टोरी है ये कौन सुना रहा था। ऑल्दो ये जो स्टोरी है ये आर के लक्ष्मण के द्वारा लिखी गई है, लेकिन स्टोरी नरेट कौन कर रहा है? स्टोरी नरेट कर रहा है हमारा महेंद्र। ठीक है, okay, one of the characters in the story. और किसको सुना रहा है वो? गणेश को।
हो सकता है वो उसका कोई फ्रेंड है, ठीक है। तो एक कैरेक्टर और है इसमें जो कि आप इग्नोर कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है, इतना भी हम नेग्लिजिबल इसको नहीं मानेंगे बिकॉज स्टोरी सुनाई जा रही है गणेश को। नाउ महेंद्र कौन था? He was a junior supervisor, ये आपको अच्छे से पता चल चुका है, ठीक है। जहां पर उसका क्या काम था, ये अलग-अलग कंस्ट्रक्शन साइट्स पर जाता था, फैक्ट्रीज पर, ब्रिजेस, डैम्स, इस तरह की जगह पर जाकर सुपरवाइज करना, असिस्टेंस, राइट, पूरी तरह से देखना कि सारी चीज़ें ठीक से हो रही हैं, नहीं हो रही हैं। एंड इस जॉब की वजह से उसको बहुत ज़्यादा ट्रैवल भी करना पड़ता था, एज यू ऑलरेडी नो, ठीक है। एंड हेड ऑफिस के ऑर्डर के हिसाब से कभी एक जगह तो कभी दूसरी जगह, कभी एक कोल माइनिंग एरिया तो कभी कोई रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट, और इस तरह से एक जगह पर स्टेबल वाला काम तो महेंद्र का नहीं था। He was a bachelor, Mahendra was unmarried. Bachelor कौन होता है? बैचलर जो अनमैरिड होता है, है ना। तो यहाँ पर महेंद्र को ऐसा भी कोई स्ट्रेस नहीं था कि यार मुझे अपने बच्चों का किसी स्कूल में एडमिशन कराना है या मेरी वाइफ कैसे मैनेज करेगी, तो यहाँ पर ये सब टेंशन महेंद्र के साथ नहीं थी। He was a bachelor, उसके नीड्स भी बहुत सिंपल थे, इंपॉर्टेंट, ठीक है। महेंद्र बहुत ही सिंपल सा आदमी था, आराम से एडजस्ट कर लेता था हर तरीके के ऑड्स में। ऑड का मतलब होता है प्रॉब्लम्स, ठीक है। कुछ भी अगर थोड़ा ऊपर नीचे हुआ कि यार चल यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का इशू है तो मैनेज कर लेता था, सपोज कहीं पर बेड का कुछ पंगा है मैनेज कर लेता था। तो बहुत ज़्यादा वो, अ, टैंट्रम्स वाला इंसान नहीं था। Whether it was an ill-equipped circuit house or a makeshift canvas tent in the middle of a stone quarry, तो देखो कोई ऐसा उसको स्ट्रेस नहीं था कि भाई ill-equipped circuit यानी कि किस, किस तरीके का घर है, कोई उसको प्रॉपर फ्लैट मिला है नहीं मिला है, वो टेंट में एक कैनवस सा लगाकर भी वहां पर स्टे कर लेता था। लेकिन यार इतना डिफिकल्ट सिचुएशन में वो ये सब कैसे हैंडल करता था? Because he had a strong weapon, और वो वेपन कौन था? वेपन वाज iswaran, ठीक है। Iswaran was like an asset, important है ये, ठीक है। यहाँ से आपका क्वेश्चन भी बन जाता है। एक रिसोर्स की तरह वो था हमारे महेंद्र के लिए। वाई? बिकॉज देखो कुक वो था, अच्छा खाना वो बना लेता था, ठीक है, और वो महेंद्र के साथ अटैच्ड भी था। इतने अच्छे सर्वेंट्स कहाँ मिलते हैं आजकल। तो देखो Iswaran, he was quite attached to Mahendra, okay, और बिना किसी कंप्लेन के जहां भी महेंद्र की पोस्टिंग होती थी ये वहां उसके साथ चला जाता था। वो क्या-क्या काम करता था महेंद्र के लिए, देखो, he cooked for Mahendra, washed his clothes and chatted, uh, away with his master at night. तो ऐसा नहीं है कि महेंद्र कभी ऑफिस से आता था अपने काम से तो कभी बोर होता था, तो वहां पर Iswaran he used to talk to him a lot, खूब गप्पे मारी रात भर बढ़िया, ठीक है। एंड उसके कपड़े भी धोता था, खाना भी बनाता था, and he could weave out endless stories, और इतनी कहानियां, इतनी कहानियां वो weave out, weave out is to create, ठीक है, वो बनाता था इतनी सारी कहानियां and anecdotes on varied subjects. Now anecdotes क्या होता है? A short interesting story about a real person और इवेंट, की भाई छोटे-छोटे किस्से जैसे हम कहते हैं वो सुनाता था दिन भर के, है ना। कभी आप लोग स्कूल से थक कर घर आते हो तो आपके मदर या फादर आपको कुछ भी एक इंसिडेंट जो उनके साथ हुआ वो आपसे शेयर करते हो, तो दीज आर ऑल एनेक्डोट्स। लेकिन ये किससे तो हम रोज सुनते हैं, तो iswaran में ऐसा क्या स्पेशल है भाई, वो क्या अलग सुनाता है। Iswaran also had an amazing capacity to produce vegetables and cooking ingredients. चलो ये तो उसके खाने की तारीफ हो रही है यहाँ पर। iswaran जो था ना वो बहुत अच्छा स्टोरी टेलर था, छोटे छोटे इंसिडेंट को भी वो इतने बढ़िया तरह से सुनाता था, आप देखोगे कैसे, ठीक है, राइट। तो यहाँ पर अभी खैर एक और बात के बारे में बात हुई है कि iswaran जो था ना, he was an amazing cook, जिसकी कैपेसिटी इतनी बढ़िया थी, पता नहीं कैसे वो आइसोलेटेड जगह में भी, डेजर्टेड एरियाज में से भी, जहाँ आपको एक, अ, प्लांट नहीं दिखेगा, कैसे अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स लेकर आ जाता था। इट वॉज अमेजिंग, ठीक है, बहुत ही स्ट्रेंज भी लगता था, बट अगर आप लोगों ने कभी देखा हो तो there was a cartoon Shakalaka boom boom हम देखा करते थे। आई हैव नो क्लू, अगर आप में से किसी ने देखा है ज़रूर मुझे कमेंट्स में बताओ। तो कैसे एक मैजिकल पेंसिल से क्या होता था कि कुछ भी आप खाने का आइटम हो या कुछ भी जो आपको चाहिए, आप just you just have to draw और वो आपके सामने आ जाएगा। तो ऐसा लगता था कि यार iswaran के पास भी कुछ ऐसा पक्का होगा, ऐसा मेरा ऑब्जर्वेशन है इस स्टोरी को पढ़ने के बाद, लेकिन ऐसा नहीं था, ठीक है, चैप्टर में ऐसा कहीं मेंशन नहीं है, इट्स जस्ट एन ऑब्जर्वेशन। तो iswaran बड़ा कैपेबल था, मतलब उसको अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस से कह लो कि कोई भी सुनसान जगह से वो बड़े आराम से कुकिंग इंग्रेडिएंट्स निकाल लेता था, ठीक है। In the middle of a desolate landscape, desolate is बहुत ही खाली जगह जहां पर कोई आसपास शॉप्स भी नहीं होंगी दूर दूर तक, वो सामान उसको पता नहीं कहाँ से मिल जाता था। He would miraculously, miraculously is magical way में, पता नहीं कहाँ से used to conjure up the most delicious dishes, ठीक है, to make something appear. Conjure का मतलब क्या होता है? To make something appear, okay, कुछ भी चीज प्रकट करना, it's like this image here, right here, ठीक है। अब फ्रेश वेजिटेबल्स भी उसके पास आ जाते थे। जिंक शीट शेल्टर में एक छोटा सा देखो, this is zinc sheet shelter. तो कभी-कभी महेंद्र को ऐसे जगह पर भी रहना पड़ता था जहां पर iswaran को ऐसा शेल्टर दिया जाता था। तो यहाँ पर पता नहीं कैसे वो इतने बढ़िया इंग्रेडिएंट्स से अमेजिंग डिलीशियस खाना बना लेता था। Mahendra would be up early in the morning and leave for work after breakfast, carrying some prepared food with him. अब महेंद्र सुबह सुबह स्कू-, अपने ऑफिस चला जाता था, ठीक है, iswaran उसके लिए डिलिशियस सा खाना पैक करके देता था। Meanwhile, Iswaran would tidy up the shed, wash the clothes and have a leisurely bath, pouring several buckets of water over his head, muttering a prayer all the while. है ना, एक बहुत ही इंडियन बेदिंग वाला इमेज हमारे सामने दिख रहा है, डेवलप हो रहा है। किस तरह से पूरे मंत्र वंत्र गा के फुल ऑन गाना वाना करके वो नहाता था, राइट। एंड उससे पहले जैसे ही महेंद्र ऑफिस के लिए गया, he used to tidy up the shed, shed की सफाई करता था, कपड़े धोता था, एंड हैव लेजरली बाथ, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि मस्त अपना गुनगुनाते हुए used to take a bath, And it would be lunch time by then, और ये सब काम करते करते दिन हो जाती थी। After eating he would read for a while before dozing off. Dozing off का मतलब होता है स्लीपिंग ऑफ, ठीक है, सोने से पहले वो क्या करता था, थोड़ी सी रीडिंग करता था। अब iswaran क्या पढ़ता था भाई, क्या पढ़ता था iswaran? देखो, the book was usually some popular Tamil thriller. वो क्या पढ़ता था, तमिल थ्रिलर उसको पढ़ने का बड़ा शौक था, running to hundreds of pages. और ऐसा नहीं था कि एक या दो पेज की बुक होती थी, हंड्रेड्स ऑफ पेजेस होते थे उसमें। Its imaginative descriptions and narrative flourishes would hold Iswaran in thrall. Now see, जिस तरह का नरेशन बुक्स में होता है, that is why I always recommend किया जितना हो सके आप बुक्स पढ़ो। It's not only improves, improves your vocabulary but also helps you to communicate better, है ना, आपको कम्युनिकेट करने में भी हेल्प करता है। तो देखो Iswaran was a cook, he used to read Tamil thrillers, उसको तमिल थ्रिलर्स पढ़ना इतना पसंद था और अल्टीमेटली जिस तरह से उसमें नरेशन होता था, जैसे स्टोरी लिखी जाती थी, तो यहाँ से iswaran को भी बहुत अच्छी ग्रिप हो गई थी सेम इमेजिनेटिव डिस्क्रिप्शन की। तो वो भी किसी भी इंसिडेंट को बड़े आराम से, मतलब एक्सप्रेशंस के साथ, अपने जेस्चर्स के साथ प्रेजेंट कर देता था। His own descriptions were greatly influenced by the Tamil authors that he read. देखो कहा ना, ठीक है, जैसे जो भी बुक्स वो पढ़ता था वो बिल्कुल इन्फ्लुएंस्ड होते थे इन्हीं तमिल ऑथर्स के राइटअप से। When he was narrating even the smallest of incidents, he would try to work in suspense and a surprise ending into the account. कुछ भी वो पढ़ता था और या कोई भी इंसिडेंट उसे नरेट करना होता था, तो ऐसा नहीं है कि मेरी तरह या किसी और की तरह बहुत ही रैंडम आके बता दिया कि ओ पता है आज क्या हुआ, आज उसने मुझे ऐसे कहा, आज मेरी उससे लड़ाई हो गई। No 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 no, ऐसे नहीं। वो कैसे करता था, वो उस छोटे से इंसिडेंट को इतने अमेजिंग वे में डिस्क्राइब करता था, एज if कोई मूवी चल रही हो। आपके आगे ऐसा लगेगा कि बिल्कुल विजुअलाइज हो रहा है, आपको हर चीज़ या तो बहुत ज़्यादा थ्रिलिंग वे में दिखाएंगे, कुछ हॉरर वे में दिखाएंगे, या एक्सट्रीमली फनी बनाकर उसे बताया जाएगा। तो iswaran के पास ये टैलेंट था। Okay, now for example, instead of saying that he had come across an uprooted tree, uprooted tree उखड़ा हुआ पेड़, ठीक है, वो ये नहीं कहता था कि यार उसने आज एक उखड़ा हुआ पेड़ देखा। सपोज ये आपको इमेज दिख रही है, एक अपरूटेड ट्री है, राइट, तो ये ऐसे नहीं बताएगा कि आज उसने ऐसा एक पेड़ देखा, ठीक है, on the highway. He would rather say, क्या बताएगा देखो, with eyebrows suitably arched. Now suitably arched मतलब अपनी आईब्राउज को बिल्कुल इस तरह से, कैसे, जैसे अगर ये आपकी आईब्राउज है तो पूरी तरह से ऐसे आर्क बना के एक प्रॉपर शेप देके ये आपके फेशियल एक्सप्रेशंस को बहुत ज़्यादा वेटेज देते हैं, इंपॉर्टेंस बना, आई मीन इंपॉर्टेंट बना देते हैं थोड़ा सा, ताकि आप अच्छे से एक्सप्रेस कर पाओ जो भी आप बताना चाह रहे हो। बहुत ही ड्रामेटिक जेस्चर में अपने हाथों को रखते हुए, आईज को इस तरह से चेंज करते हुए वो क्या बताता था, देखो कैसे बताता था।
Road was deserted and I was all alone. कैसे बता रहा है कि रोड जो थी वो बिल्कुल सुनसान थी, डेजर्टेड जहाँ पर कोई नहीं जाता है, ठीक है, आइसोलेटेड, एम्प्टी, एम्प्टी अगर आपको सिंपल वे में समझना है तो खाली रोड थी, सुनसान रोड, ठीक है। उस रोड बिल्कुल खाली थी, सुनसान थी, and I was all alone, और मैं बिल्कुल अकेले था। Suddenly I spotted something that looked like an enormous bushy beast lying sprawled across the road. तो कैसे बता रहा है? सडनली मैंने क्या देखा, I spotted, मेरी नजर पड़ी किस पर, एक इनॉर्मस बुशी बीस्ट पर। Now enormous का मतलब होता है ह्यूज, बहुत ही बड़ा बुशी बीस्ट, एक राक्षस पर पड़ी कि बुशी था बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो उसकी स्टोरी से आपके दिमाग में पेड़ की इमेज तो नहीं बनेगी, आपके दिमाग में जेन-, जेन्युइनली किसी राक्षस की इमेज बन जाएगी, है ना, ठीक है। लाइंग स्प्रॉल्ड अक्रॉस, नाउ ये जो पोजीशन होती है इसको बोलते हैं स्प्रॉल्ड अक्रॉस। इस तरह से पूरा फैल के गिर के सो जाना, है ना। सुबह आप लोग ऐसे ही सोए हुए मिलते हो ना अपने पेरेंट्स को, तो ये स्प्रॉल्ड अक्रॉस, ठीक है। हाँ, I was half inclined to turn and go back, मतलब मैं ऑलमोस्ट कन्विंस हो रहा था कि मैं जाऊँ या नहीं जाऊँ, पूरा मन नहीं बना पा रहा था। But as I came closer, but जैसे ही मैं उसके पास पहुँचा, I saw that it was a fallen tree. वो क्या थी, वो क्या था, वो एक गिरा हुआ पेड़ था। With its dry branches spread out, जिसके सूखी सूखी ब्रांचेस जो है हर तरफ फैली हुई थी। Mahendra would stretch himself back in his canvas chair and listen to Iswaran's tales uncritically. Now, Mahendra बड़े अच्छे से अनक्रिटिकली iswaran की सारी स्टोरी सुनता था। टेल्स बेसिकली स्टोरीज को बोला है। अनक्रिटिकली क्यों बोला? बिकॉज महेंद्र उसको कभी ये नहीं बोलता था कि यार क्या बेवकूफ़ हो जैसी बातें करता है, सीधे से नहीं बता सकता। तो वो जैसा वो बताता था बिल्कुल वैसे ही सुन लेता था, कोई क्रिटिकल जजमेंट पास नहीं करता था। तो क्रिटिकली अगर वो सुनता तो वो क्वेश्चन कर सकता था कि भाई एक पेड़ में और तुम्हें आदमी में जानवर में फर्क नहीं पता चल रहा है, राक्षस में। तो अनक्रिटिकली सुनता था मतलब कोई जजमेंट नहीं देता था, कोई कॉमेंट्स नहीं देता था। Okay. The place I come from is famous for timber, Iswaran would begin. There is a richly wooded forest all around. The logs are hauled onto the lorries by elephants. They are huge, well-fed beasts. When they turn wild, even the most experienced mahout is not able to control them. Now, यहाँ पर अब iswaran थोड़ा सा हमें एक और स्टोरी की तरफ ले जाते हुए एक छोटा सा बैकड्रॉप देते हैं कि भाई ज-, जहाँ से, जिस जगह से मैं आता हूँ तो वो जगह लकड़ी के लिए काफ़ी फेमस है। Timber is basically the wood, है ना, फर्नीचर वगैरह के लिए यूज़ होती है, और बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट से घिरी हुई जगह है, ठीक है।
और जो ये लॉग्स हैं, लॉग्स हो गए इस तरह से ये लकड़ी का पूरा, इनको कौन उठाता है? उनको ये एलिफेंट्स उठाते हैं, ठीक है। ये एक नीचे से इसको ऊपर गाड़ी में ट्रांसफर करते हैं। बट अगर ये जो एलिफेंट्स है यूजुअली दे आर ह्यूज, अच्छे से इनको खिलाया पिलाया जाता है, लेकिन अगर ये वाइल्ड हो गए, जंगली बिल्कुल पागल हो जाते हैं ना कभी कभी, कुछ रीजंस होते हैं अपने उनके, देखो they are animals, we can not say totally कि यार उनको कुछ हो गया है, कुछ अपने रीजंस हैं उनके, इतनी कटिंग हो रही है तो भाई इन्हें भी भाग के कहीं बाहर ही जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर iswaran का पर्सपेक्टिव वो नहीं था, ही वो सिंपली नरेटिंग एन इंसिडेंट, तो एक बैकड्रॉप दे रहा था। लेकिन अगर ये जंगली बिल्कुल ये जो एलिफेंट्स है, अगर इनको थोड़ा भी इनका दिमाग अगर यू नो आता माजी सटकली वाला केस अगर हो गया तो they are not able able to control them, फिर कोई उनको कंट्रोल नहीं कर सकता, उनका कोई मास्टर कोई भी उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकता, चाहे कितना ही एक्सपीरियंस्ड हो। हॉल्ट का यहाँ पर मतलब क्या होता है? To pull something with a lot of effort और डिफिकल्टी। तो इतने भारी भारी लॉग्स उठाने कोई इंसान के बस की तो बात नहीं है, तो कौन करता है ये काम? एलिफेंट्स, ठीक है। After this prologue, Iswaran would launch into an elaborate anecdote involving an elephant. Now see, ये छोटा सा एक आपको बैकग्राउंड आइडिया दे दिया, प्रोलॉग दे दिया। प्रोलॉग होता क्या है, आप लोग कोई अगर नॉवेल्स वगैरह पढ़ते हो, कोई बुक्स पढ़ते हो, तो आपको एक इंट्रोडक्शन मिलता है इनिशियली, है ना। स्टोरी स्टार्ट होने से पहले कोई भी आपका चाहे नॉन फिक्शन ही क्यों ना हो, स्टार्ट होने से पहले एक इंट्रोडक्शन आपको दिया जाता है, तो उसको हम प्रोलॉग कहते हैं। तो iswaran कोई भी स्टोरी सुनाने से पहले, कोई किस्सा सुनाने से पहले एक हल्का सा आपको इंट्रोडक्शन जरूर देगा। तो देखो उसने कैसे स्टार्ट किया कि मैं जहाँ रहता था, रहता हूँ, जहाँ से मैं हूँ, वहाँ इस तरह से एलिफेंट्स का यूज किया जाता है। Now one day a tusker escaped from the timber yard. तो देखो स्टोरी शुरू कर दी उसने कि भाई एक दिन एक tusker, who is tusker? Tusker is the elephant, ठीक है, ओके। तो एक एलिफेंट जो है वो टिम्बर यार्ड से भाग निकला and he began to roam about, इधर उधर घूम रहा था, स्टैम्पिंग ऑन बुशेस, सारे बुशेस को स्टैम्प करता हुआ, उखाड़ता हुआ, क्रीपर्स को, and breaking branches at will, सारी ब्रांचेस को नुकसान पहुंचाता हुआ। You know sir how an elephant behaves when it goes mad? आपको पता है कि जब एक एलिफेंट पागल हो जाता है तो वो कैसे बिहेव करता है? Iswaran would get so caught up in the excitement of his own story that he would get up from the floor and jump about, stamping his feet in emulation of the mad elephant. Now, Iswaran storytelling में इतना खो जाता था कि भाई वो बिल्कुल एज इट इज जैसे एक एलिफेंट किसी को स्टैम्प कर रहा होगा, आप समझ लो कि जैसे एलिफेंट जंप कर रहा होगा या अपने हैवी लेग से किस तरह से वो नुकसान पहुंचा रहा होगा, डिजास्टर मचा रहा होगा, Iswaran would imitate the same. Iswaran बिल्कुल वैसे ही प्रेजेंट करके दिखाता था, यहाँ से वहां he used to jump and narrate his story. तो सोचो कितना इन्वॉल्व वो हो जाता था, उसका एक्साइटमेंट का लेवल आप आराम से यहाँ से देख सकते हो। नाउ अब जिस एलिफेंट की बात कर रहा है वही इंसिडेंट फर्दर वो नरेट करते हैं कि भाई ये जो एलिफेंट है ये कहाँ पहुंच गया, outskirts of their town. Town का आउटस्कर्ट इज बेसिकली, मान लो अगर ये पूरा टाउन है तो पेरिफेरल एरिया में।
बाउंड्री में, किनारों किनारों में पहुंच गया। सारे फेंसेस बिल्कुल एक मैच स्टिक की तरह तोड़ दिया उसने, ठीक है। Breaking the fences down like match sticks, उसके लिए तो मैच स्टिक बराबर थे सारे फेंसेस, ठीक है। He would continue and then वो फर्दर कंटिन्यू करते थे। It came into the main road and smashed all the stalls selling fruits, mud pots and clothes. People ran helter skelter in panic. तो लोग यहाँ से वहाँ पैनिक में परेशान होकर यहाँ से वहाँ घूमने भागने लग जाते थे, बिकॉज क्या अल्टीमेटली देखो कितना नुकसान कर दिया मेन रोड, अ, में आकर। All the stalls were smashed, जहाँ पर फ्रूट्स या कोई मड पॉट्स वगैरह सेल हो रहे थे, क्लोथ्स की स्टॉल्स लगे थे, सब कुछ डैमेज कर दिया। सो आउट ऑफ पैनिक तो लोग इधर उधर ही भागेंगे ना, ठीक है। The elephant now entered a school ground where children were playing, breaking through the brick wall. All the boys ran into the classroom and shut the doors tight. Now see, अपने आप को बचाने के लिए सेल्फ डिफेंस के तौर पर everyone started running here and there. कोई जो खेल रहा था बच्चे वो भी इधर उधर भागने लग गए, छुपने लगे, क्लासरूम्स के अंदर जाने लगे, because now this elephant he entered into the school boundary. कैसे? By breaking the wall, ठीक है, वॉल ब्रेक कर दी और स्कूल के ग्राउंड में पहुंच गया जहां पर बच्चे खेल रहे थे। Now this beast grunted. Now grunted you can imagine और you can simply just visualize कि भाई कैसे एक एलिफेंट का जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो दिखाया है कि कैसे वो गुस्से में बिल्कुल यहाँ से वहाँ भाग रहा है। वॉन्डर्ड अबाउट इज इधर उधर भागना, एमलेसली घूमना। Pulling out the football goal post, football ground, क्योंकि वो स्कूल के प्ले ग्राउंड में था तो जितना भी वहां पर स्पोर्ट्स रिलेटेड आइटम्स था वो सब उखाड़ता हुआ, तो यहाँ पर दिखाया कि फुटबॉल गोल पोस्ट को ही उखाड़ दिया। पुलिंग आउट मीन्स उखाड़ना। Tearing down the volleyball net, volleyball net होता है ना, उसको पूरी तरह से फाड़ दिया। Kicking and flattening the drum kept for water, जितना भी पानी के लिए ड्रम रखा था उसको किक किया और नीचे गिरा दिया। फ्लैटनिंग इज जो सीधा वो ड्रम रखा था उसको नीचे पलट दिया। And uprooting the shrubs, uprooting अभी पहले भी आपने अपरूटेड ट्री के बारे में पढ़ा था, तो ये अपरूटिंग होता है उखाड़ना, ठीक है, ओके। अपरूट कर दिए सारे श्रब्स को। Meanwhile all the teachers had climbed up to the terrace of the school building. I am sure किसी के अगर स्कूल में ऐसा इंसिडेंट हुआ है तो यहाँ पर उस टाइम पर तो चलो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं हमें हंसी आ रही है, लेकिन वो बड़ा पैनिक वाला माहौल होता है जस्ट इन केस ऐसा कुछ हुआ होता है, है ना। सारे टीचर्स डर के मारे कहाँ टेरेस पर चले गए स्कूल बिल्डिंग के। From there they helplessly watch the depredations of the elephant, और वहां से वो सिर्फ क्या कर सकते थे, जितना भी डैमेज, डेप्रेडेशंस क्या होता है, डेप्रेडेशंस होता है जितना भी डिस्ट्रक्शन वो एलिफेंट पहुंचा रहा था, बस वो उसको देख रहे थे, कोई भी नहीं था। There was not a soul, ये एक फ्रेज है, you can use it in your spoken English as well. मान लो कि आप कभी स्कूल में जल्दी पहुंच गए हो सुबह, कोई नहीं है वहां पर, तो आप बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो, there was not a soul. इसका क्या मतलब है कि भाई एक भी आदमी वहां पर प्रेजेंट नहीं था, एक भी बच्चा वहां नहीं था, ठीक है। इसका क्या मीनिंग है, नो वन वॉज प्रेजेंट।
ठीक है, ओके, तो आप ये लिख सकते हो। कभी भी अगर आपको बोलना है कि no one was present there, no one is present there, तो आप बोल सकते हो there was not a soul. Okay, तो ग्राउंड के ऊपर तो भाई कोई था ही नहीं, हर कोई छतों पे चढ़ा हुआ था डर के मारे। The streets were empty as if the inhabitants of the entire town had suddenly disappeared. सारी स्ट्रीट्स खाली थी बिकॉज कभी भी वो वाइल्ड एलिफेंट किसी पर भी अटैक कर सकता था। तो ऐसा लग रहा था एज इफ जितने जितने भी इनहैबिटेंट्स थे, इनहैबिटेंट्स होते हैं वहाँ के नेटिव्स जो वहाँ रह रहे हैं, ऐसा लग रहा था कि वो सब लोग सडनली डिसअपियर हो चुके हैं, गायब हो चुके हैं। I was studying in the junior class at that time. Now who is I here? यहाँ पर आई कौन है? यहाँ पर आई है Iswaran. ठीक है, see I am pronouncing the name as Iswaran because यहाँ पर एच नहीं है एंड एस एच वाला साउंड श देता है, so will call him Iswaran. Okay, तो he was studying in the junior junior class at the time. तो ऐसा नहीं था कि बहुत बड़ा स्टूडेंट था Iswaran उस टाइम पर, he was a young kid और वो सब ड्रामा देख रहा था रूफटॉप से। और यहाँ पर Iswaran कहते हैं पता नहीं मुझे सडनली क्या हुआ, I don't know what came over me, मैंने फटाफट से केन पकड़ी। Now what is a cane? It's a stick. ठीक है, मोर लाइक ऐसे समझ लो, ऐसे इस तरीके की एक स्टिक है, दिस इज अ केन, है ना। Hundred on hundred for my drawing, खुद ही दे देती हूँ मैं, इससे पहले आप लोग मजाक उड़ाओ। ठीक है, सो केन हाथों से खींची अपने एक टीचर के, he ran down the stairs, नीचे भागा स्टेयर्स के, एंड खुले में, इनटू द ओपन मतलब बिल्कुल खुले ग्राउंड में वो चला गया। The elephant grunted again, it produced the same sound and menacingly swung a branch of tree which it held in its trunk. अब आपने पीछे इमेज में देखा था ट्रंक में उस कैसे उसने अपनी आ, वो अपरूटेड ब्रांच लिया हुआ था, राइट, वो श्रब लिया हुआ था, तो उसको मिनेसिंगली, थ्रेटनिंगली मतलब डराते हुए इट स्वंग, उसको हल्का सा मूव किया ताकि अगला जो है हमारा Iswaran यहाँ पे डर जाए। इट स्टैम्प्ड इट्स फीट, अपनी फीट को जोर से स्टैम्प किया, kicking up a lot of mud and dust, और ऑब्वियसली उसके हैवी वेट की वजह से बहुत ज़्यादा धूल वहां पर उड़ी। इट लुक्ड फ्राइटनिंग, लग तो बहुत डरावना रहा था, लेकिन क्योंकि Iswaran इस स्टोरी में हीरो है तो ही सेड मैं ना बहुत स्लोली उसकी तरफ बढ़ा, ठीक है, मेरे हाथों में स्टिक थी, लोग मुझे देख रहे थे, hypnotised from nearby house tops. Hypnotised मतलब कि वो बिल्कुल खो गए थे इस सीन में। होता है ना कभी कभी कुछ रोड पर अगर लड़ाई वगैरह हो रही हो तो रिक्शे वाले हो, चाहे कोई भी मोटर बाइक वाले हो या नॉर्मल कोई भी फोर व्हीलर चला रहा हो, हर कोई ऐसे देखता है कि भाई और कुछ है ही नहीं दुनिया में, है ना। बहुत अच्छे से सब लोग वहां पर स्पेक्टेटर बन जाते हैं। तो यहाँ पर भी हर कोई बिल्कुल किसी बिना मूवमेंट के मोशनलेस होकर ये पूरे सीन को देख रहा था। The elephant looked at me red eyed. Now see, red eyed elephant. Now red eyed का यहाँ पर क्या मतलब है? रेड आइड से बोलने का मतलब ये है कि ही वॉज एंग्री।
राइट, ठीक है। तो फिल्ड विद एंगर वो देख रहा था किसको, Iswaran को, and he rushed towards him, भागा उसकी तरफ। It lifted its trunk and trumpeted loudly. Trumpet sound, elephant का जो साउंड होता है, ठीक है, चिंघाड़ना जैसे हम कहते हैं, बहुत जोर से ट्रम्पेट का साउंड दिया। At that moment I moved forward mustering all my force. और उस टाइम पर नाउ मस्टरिंग क्या होता है, कलेक्टिंग, गैदरिंग, ठीक है, राइट it here, gathering, ठीक है, सारा फोर्स, सारा स्ट्रेंथ कलेक्ट किया। Whacked its third toenail on the quick, whacked is to hit hard, उसके थर्ड टोनेल पर जोर से वो स्टिक मार दी। The beast looked stunned for a minute, सोचो इतनी जोर से पड़ा बेचारा, थोड़ी देर के लिए तो he was stunned, motionless. Then it shivered from head to foot and collapsed. Shivered, trembled, थोड़ा सा उसको लगा, शिवरिंग हुई बॉडी में, दर्द हुआ होगा, एंड इट कोलैप्स्ड, और वो गिर गया। इट फॉल, इट फेल डाउन, ठीक है। At this point Iswaran would leave the story unfinished. अब ऐसी सिचुएशन में स्टोरी पूरी कंप्लीट भी नहीं करता था Iswaran. ही गेट अप मम्बलिंग, वो उठ जाता था मम्बल करता हुआ, बड़बड़ाता हुआ कि मैं अभी आता हूँ, मुझे गैस ऑन करनी है and I have to warming, I have to warm up the dinner, मुझे डिनर जो है गर्म करना है। तो स्टोरी को आधी छोड़कर वहां से उठ गया। एंड महेंद्र जो इतनी ध्यान से स्टोरी सुन रहा है with rapt attention, would left, would be left hanging. यार अब इतने ध्यान से आप स्टोरी किसी को सुना रहे हो, सडनली वहां से उठ के चले जाओ कि ओके ब्रेक के बाद आपको मिलते हैं, तो होता है ना कि यार क्या यार कब पता चलेगा, अब इसके बाद क्या होगा। जैसे हम सीरीज देखते हैं, सीजन वन आ गया, सीजन टू का हम लोग इतना वेट करते हैं, इतना वेट करते हैं, हाइप बन जाता है। तो प्रॉबेबली महेंद्र, ये हमारे Iswaran की स्ट्रैटेजी रही होगी कि मैं ना एक हाइप बना के छोड़ देता हूँ, इसके बाद ये और ध्यान से मेरी स्टोरी को सुनेंगे। तो when he return, Iswaran would not pick up the thread of the story right away. अब जैसे ही वो अपने काम से वापस आता था तो Iswaran इंस्टेंटली जहां पर उसने स्टोरी छोड़ी वहां से स्टार्ट नहीं करता था। Mahendra would have to remind him that the conclusion was pending. Bar bar remind करना पड़ता था कि भाई तुमने स्टोरी खत्म नहीं की है, पेंडिंग है अभी। Well, a veterinary doctor was summoned to revive the animal. यहाँ पे Iswaran फिर कंटिन्यू करता है कि यार देखो अब जानवर को नुकसान पहुंचाया है तो एक वेटरिनरी डॉक्टर को बुलाया गया, ठीक है। समन्ड का मतलब होता है कॉल्ड, उसको बुलवाया गया। अब कॉल का मतलब सिर्फ फोन कॉल नहीं है कि बुलवाया गया, ओके। अब बाय कॉल, बाय मैसेज, जैसे भी उसे बुलवाया ताकि वो इस एनिमल को रिवाइव कर सके, इसको थोड़ा सा इसमें जो भी प्रॉब्लम भाई अब हर्ट तो हुआ है ना, वो बेहोश हुआ है तो उसको होश में ला सके। Iswaran would shrug casually. Now shrug, this is called shrug.
पहनने वाला श्रग नहीं है गर्ल्स, श्रग वो पहनने वाला श्रग नहीं है, श्रग इज, ठीक है, ऐसा वाला, this action is shrug. Two days later it was led away by its mahout to the jungle. दो दिन बाद जो उनका केयर टेकर होता है, ओके, वो उनको जंगल में लेके चला जाता है। तो ऐसा नहीं है कि एनिमल अब्यूज है, ठीक है, सब ध्यान रखा गया है। Now well how did you manage to do it Iswaran, how did you bring down the beast? तो अब महेंद्र पूछता है यार तुमने कैसे कर लिया ये, उतने बड़े जानवर को how did you bring it down, नीचे कैसे गिरा दिया? It has something to do with the Japanese art I think sir. अब अपने बारे में तो बताना ही है, तो चलो थोड़ा जोड़ तोड़ के बता दो। तो यहाँ पे iswaran कहता है सर ये सब जापानीज आर्ट कराटे का कमाल है जिसे जुजित्सु कहा जाता है, ठीक है। I had read about it somewhere, it temporarily paralyzes the nervous system. मैंने पढ़ा था कि ये कुछ देर के लिए नर्वस सिस्टम को पैरालाइज कर देता है, कोई मूव ही नहीं कर पाएगा फिर। You see, not a day passed without Iswaran recounting some story packed with adventure, horror and suspense. तो एक भी दिन ऐसा नहीं जाता था जब iswaran कोई ऐसी स्टोरी ना सुनाए जिसमें एडवेंचर भी हो, हॉरर भी हो और कुछ सस्पेंस भी हो, ठीक है। मस्त एकदम वेब सीरीज बना के सुनाता था iswaran. Whether the story was credible or not, Mahendra enjoyed listening to it because of the inimitable way in which it was told. अब चाहे वो स्टोरी क्रेडिबल हो नहीं हो, उस पर बिलीव किया जाए नहीं किया जाए, महेंद्र बड़े ध्यान से सुनता था बिकॉज जिस तरह से इनइमिटेबल, अगर आपको वर्ड पता है इमिटेट, इमिटेबल एटलीस्ट अगर ये पता है, इमिटेबल का मतलब क्या होता है, जिसको कॉपी किया जा सके, okay, something which can be copied, है ना, जिसको कॉपी किया जा सके। और इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, इनइमिटेबल वे। तो जिस तरह से iswaran इस वे में स्टोरी सुनाता था जो कोई नहीं कर सकता था, तो वो ज्यादा इंट्रीगिंग लगता था महेंद्र को। Iswaran seemed to more than make up for the absence of a TV in Mahendra's living quarters. तो ऐसा क्यों बोला महेंद्र ने कि यार मेरे क्वार्टर्स में जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ टीवी नहीं है, लेकिन iswaran इसको पूरा फुलफिल कर देता है, टीवी की कमी मुझे फील नहीं होने देता। वो ऐसा इसलिए बिकॉज जिस तरह से, because of the way Iswaran narrated his stories, जिस तरह से वो नरेट करता था ना स्टोरीज को, यही रीज़न था कि महेंद्र को, महेंद्र ने यहाँ पर स्टेटमेंट दे दी कि भाई मुझे तो टीवी की एब्सेंस भी फील नहीं होती। अब यहाँ पर हम देखेंगे ये वाले पार्ट में iswaran का रियल स्टोरी टेलिंग का आप इम्पैक्ट देखोगे कैसे पड़ा महेंद्र की लाइफ में। One morning when Mahendra was having breakfast, Iswaran asked, एक दिन महेंद्र ब्रेकफास्ट कर रहा था, ठीक है, iswaran पूछता है can I make something special for dinner tonight sir?
आज मैं कुछ स्पेशल बनाऊं क्या डिनर के लिए, because today is an auspicious day. Auspicious कुछ पवित्र दिन है आज, ठीक है, बहुत ही अच्छा शुभ दिन है। According to tradition we prepare various delicacies. Delicacies हम बहुत सारा खाना, बहुत वैरायटी बनाते हैं फूड में, किसके लिए? To feed the spirits of our ancestors today. Sir आज हम अपने पूर्वजों की स्पिरिट्स के लिए खाना बनाते हैं, तो आज क्या मैं खूब अलग अलग टाइप की डिशेस बना सकता हूँ? ये हमारा ट्रेडिशन है, तो कैन आई डू इट? तो वो क्वेश्चन पूछता है। अब खाने की बात है तो यार क्यों महेंद्र मना करेगा। तो उस रात महेंद्र ने बहुत डिलिशियस खाना एंजॉय किया, ठीक है, और iswaran की तारीफ भी की, कॉम्प्लीमेंटेड, प्रेज्ड। आप लोगों को अगर इस तरह के कोई डिफिकल्ट वर्ड्स दिखते हैं आप ट्राई करो उसके सिनोनिम्स जानने का, इजी वर्जन, ठीक है। तो बहुत तारीफ की iswaran की उसके इस आर्ट में कि भाई तुम तो खाना भी इतना टेस्टी बना लेते हो। He seemed very pleased but unexpectedly launched into a most garish account involving the supernatural. तो अभी मस्त मजे से खा रहा था बढ़िया से, लेकिन इस खाने के बाद एक बहुत ही भयंकर स्टोरी उसको सुनने मिलने वाली थी। किससे? iswaran से, ठीक है। किससे रिलेटेड? सुपर नेचुरल से रिलेटेड। कुछ तो यहाँ पर जो नेचुरल नहीं है, कुछ अलग यहाँ पर स्टोरी उसे सुनने को मिलने वाली थी। देखो क्या है। You know sir, this entire factory area we are occupying was once a burial ground. अब iswaran देखो क्या शुरू करता है कि आपको पता है सर, ये पूरा जो एरिया है ना, फैक्ट्री एरिया जहाँ पर काम वाम हो रहा है, जहाँ हम हैं अभी, ये एक बरियल ग्राउंड है, वहाँ पर दफनाया जाता है लोगों को। Mahendra was jerked out of the pleasant reverie he had drifted into after the satisfying meal. सोचो इतने मजे से इतनी टेस्टी टेस्टी डिश खा कर महेंद्र मस्त अपना चिल कर रहा था, सडनली उसको एक धक्का लगता है, जर्क्ड आउट है, सडनली एक ऐसे धक्का लगना ऑफ द प्लेजेंट रेवरी, वो जाग जाता है। रेवरी इज ड्रीमिंग, ठीक है, मस्त अपना ड्रीमिंग, ही वॉज एंजॉइंग है ना द फूड, और सडनली उसको धक्का लगता है और इस सेटिस्फाइंग मील के बाद वो अचानक से यू नो अपने होश में आ जाता है, because he was dreaming after eating food, having the food. I knew on the first day itself when I saw a human skull lying on the path. मुझे तो पहले दिन ही पता था, वो महेंद्र को बोलता है iswaran, मैंने एक स्कल देखा था रास्ते में। Even now I come across a number of skulls and bones. आज भी मुझे बहुत सारे स्कल्स एंड बोन्स दिखते हैं। iswaran ने कंटिन्यू किया। He went on to narrate how he sometimes saw ghosts at night. In fact, वो आगे बताता है कि किस तरह से उसे रात में भूत दिखाई देते हैं। I am not easily frightened by these things, sir. मैं तो इन चीज़ों से नहीं डरता हूँ sir. I am a brave fellow. मैं तो बहुत बहादुर हूँ, ठीक है। I am a brave person. Fellow means person. But one horrible ghost of a woman which appears off and on at midnight during the full moon. Now, यहाँ पे वो किसके बारे में बताता है?
एक घोस्ट के बारे में जो कि एक वुमन थी, ओके, जो ऑन एंड ऑफ कभी कभी रिपीटेडली है ना, off and on is basically आती जाती रहती है, ठीक है, आधी रात को मिड नाइट में, कब? During the full moon. Typical हमारी जो घोस्ट स्टोरीज होती हैं, कोई देखी है आपने? मेंशन करो ज़रा मुझे, बॉलीवुड या हॉलीवुड जो भी घोस्ट स्टोरीज मेंशन की, आई मीन आपने देखी है, please mention it in the comment section, ठीक है। तो वो iswaran डराता है, it is an ugly creature with matted hair and a shrivelled face. Now वो किस तरह से डिस्क्रिप्शन दे रहा है, देखो यहाँ पर वो डिस्क्रिप्शन दे रहा है इस घोस्ट का जो इसने देखा है, ठीक है। वो बोलता है कि यार इस घोस्ट के ना मैटेड हेयर है, बहुत ही गंदे, ऐसा लगता है पता नहीं कब से धुले नहीं है, okay, and a shrivelled face, a small face like a skeleton, बिल्कुल एक स्केलेटन जैसा, holding a foetus. Now foetus क्या है? अनबॉर्न बेबी, और उसके हाथ में वो क्या लेके घूमती है? एन अनबॉर्न बेबी, ठीक है, एक फीटस लेके घूमती है। साइंस में पढ़ा है ना आपने foetus. Mahendra shivered at the description and interrupted rather sharply. Mahendra इस डिस्क्रिप्शन से बहुत डर जाता है एंड ही इंटरप्टेड, वो बीच में रोक देता है, यू आर क्रेजी iswaran, तुम पागल हो क्या iswaran, ऐसा कुछ नहीं होता है, ये बस हमारी इमेजिनेशन होती है, it's all a figment of our imagination और कुछ नहीं, just a part of of our imagination और कुछ भी नहीं होता। अपना डाइजेस्टिव सिस्टम चेक करा लो, हो सकता है, और अपना सर भी, दिमाग भी ज़रा चेक करा लो, ठीक है, इतनी बकवास बातें यहाँ मत करो मेरे सामने। और ये सुनकर iswaran वहाँ से चला जाता है, इनफैक्ट महेंद्र भी वहाँ से चला जाता है and retired for the night, और आराम करने निकल जाता है, ये एक्सपेक्ट करते हुए कि भाई Iswaran to sulk for a couple of days, कि कुछ दिन जो है iswaran जो है थोड़ा सा चुप रहेगा इस तरह में, अब वो इस तरीके की बातें भी नहीं करेगा, प्लस थोड़ा उदास रहेगा, सल्क करेगा। But the next morning he was surprised to find the cook as cheerful and talkative as ever. लेकिन ये डांट पड़ने के बाद नेक्स्ट डे जब वो देखता है तो iswaran का तो सेम बिहेवियर था, he was as talkative as ever, जैसा पहले था वैसा ही है, उतना ही खुश, उतना ही energetic, right. From that day on Mahendra for all his brave talk went to bed with a certain unease. लेकिन उस दिन से महेंद्र ने ये तो कहा था कि ये सब बकवास होता है, just a figment of our imagination, लेकिन महेंद्र को थोड़ा सा जब भी वो सोने जा रहा था उस दिन के बाद से, उसने जितनी भी अपनी बहादुरी वाले बातें की थी, he went to bed with certain unease. Unease is basically un, some kind of discomfort, ठीक है। अब उसको ना पहले जैसे आरामदायक नींद नहीं आ रही थी, अब वो सोने भी जा रहा था ना तो कुछ ना कुछ अनकंफर्टेबल उसे लग रहा था, ठीक है। Every night he peered into the darkness outside the window next to his bed. वो हमेशा ना झांकता था अपने बेड के साइड में जो विंडो है उसके बाहर, रात को डार्कनेस दिखती है, है ना, तो वहाँ से वो झांकता था, trying to make sure that there was no movement of dark shapes in the vicinity, है ना, विसिनिटी इज द nearby area. तो वो बस ये देखता था कि यार कोई है तो नहीं। ऐसा होता है ना हमारे साथ। आप लोग प्लीज़ कमेंट्स में मुझे शेयर करो अपने अपने एक्सपीरियंसेस कि किसी के साथ हुआ है ऐसा कि भाई कभी पेरेंट्स घर पे नहीं है और हम लोग बहुत ज़्यादा हॉरर मूवीज़ एंड स्टोरीज़ वगैरह सुनकर पढ़कर ऐसा अज्यूम कर लेते हैं कि अगर कर्टन भी मूव कर रहा है कोई तो है वहाँ पर, है ना। हल्का सा अलमारी का ये एक टैप में से थोड़ा भी ड्रॉप पानी का गया नीचे तो हमें जो साउंड आती है उससे भी हमें डर लगता है। तो ऐसा कोई इंसिडेंट किसी के साथ हुआ हो, be it funny, be it serious और be it any true incident, आप कमेंट्स में ज़रूर बताना, ठीक है। तो महेंद्र ने क्योंकि स्टोरी सुन ली थी तो अब उसके लिए थोड़ा अनईजी हो गया था रात को सो पाना। But he could only see a sea of darkness with the twinkling lights of the factory miles away. अब वो सोचता कोई है तो नहीं विंडो के बाहर। Now he started imagining things, लेकिन कोई नहीं दिखता था एक्सेप्ट फॉर द डार्कनेस, ठीक है। He had always liked to admire the milk white landscape on full moon nights. तो हमेशा से ना उसको क्या अच्छा लगता था, फुल मून नाइट का ये सीन देखना, है ना, बहुत सुंदर उसे लगता था। लेकिन जब से उसने iswaran की ये स्टोरी सुनी है उस फीमेल घोस्ट के बारे में, he avoided looking out of his window. उसने तो बाहर भी देखना बंद कर दिया। कभी भी जब moon, the moon was full, उसने बाहर ही देखना बंद कर दिया कि अब मैं नहीं देखूंगा। One night Mahendra was woken up from his sleep by a low moan close to his window. अब देखो एक दिन क्या हुआ, सडनली महेंद्र की नींद खुली। किस वजह से? Due to a low moan, एक क्राई, वो हल्की सी रोने की आवाज आई विंडो के बाहर। At first he put it down to a cat prowling round for mice. उसे लगा कि कोई बिल्ली है यार जो चूहे को ढूंढ रही है, ठीक है, मे बी उसकी साउंड है हल्का सा। The sound was too guttural for a cat. He resisted the curiosity to look out lest he should behold a sight which would stop his heart. Now see, वो कैट की आवाज़ तो नहीं लग रही थी बिकॉज कैट की तो फिर भी थोड़ी सी एक लो पिच्ड होती है, है ना, इतना ज़्यादा हार्श साउंड नहीं आती है। तो गटरल साउंड था, गटरल वाज हार्श, ठीक है। और जैसा हम लोग करते हैं ना, कई बार घर में कोई नहीं होता है एंड हम लोग बेडशीट से कवर करके खुद को सो, हम सो रहे होते हैं बड़े आराम से, एंड अगर कोई ज़रा भी साउंड आती है तो वी रेजिस्ट, यार हम बाहर नहीं, अगर कोई दिख गया तो क्या हो जाएगा, हमको नहीं देखना है, बेडशीट से बाहर ही नहीं आना है, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसा ही महेंद्र के साथ हो रहा था। वो डर रहा था कि भाई कुछ ऐसा ना देख लूँ कि मैं ही यहाँ पर मेरा ही हो जाए हरिओम, है ना। But the wailing became louder and less feline. लेकिन जो ये रोने की आवाज़ थी ये सडनली तेज हो गई and less feline. Now feline is basically कि किसी कैट फैमिली से रिलेटेड तो साउंड ये नहीं लग रही थी, ये कुछ और ही था। He could not resist the temptation any more. अब ये अपनी टेम्पटेशन uh, को नहीं रोक पाया। He was attracted towards the sound कि भाई मुझे देखना है ये क्या है। Lowering himself to the level of the window sill, he looked out at the white sheet of moonlight outside. तो उसने खुद को विंडो के पास पहुंचाया और देखा बाहर मूनलाइट को, and there, not too far away, not too far away was a dark cloudy form clutching a bundle. तो उसको दूर क्या दिखाई दिया, एक इस तरीके की इमेज उसे दिखाई दी, ज़्यादा दूर नहीं, एक इस तरह का कुछ डार्क क्लाउडी फॉर्म जिसके हाथ में कुछ एक बंडल था। Clutching is holding a bundle. Okay, Mahendra broke into a cold sweat and fell back on the pillow. Mahendra उसे देखते ही कहाँ गिरा, सीधा उसको स्वेटिंग हुई बहुत ज्यादा, out of fear, and he fell back to the pillow, पीछे गिर गया पिलो पर। Panting, panting is breathing heavily, जब बहुत जोर जोर से आप डर के मारे सांस लेने लगते हो, this is called panting. As he gradually recovered from the ghastly experience, he began to reason with himself and finally concluded that it must have been some sort of auto-suggestion, some trick that his subconscious had played on him. Now see, जैसे जैसे उसको खुद को होश आया और बहुत ही ये बैड एक्सपीरियंस उसके साथ रहा था, he started, uh, you know, talking to himself. जब हम खुद को समझाते हैं कि यार नहीं नहीं नहीं, ये तो हमारे दिमाग की कुछ उपज है, ये कुछ नहीं हो सकता, हो सकता है ऑटो सजेशन, मैंने खुद अभी अभी तो रिसेंटली iswaran ने मुझे स्टोरी सुनाई है तो मैंने खुद ही शायद इमेजिन कर लिया है, ये सब मेरा सबकॉन्शियस माइंड है, ये सब बस ट्रिक चल रहा है और कुछ नहीं, मैं ये सब नहीं सोचूंगा, ये रियलिटी नहीं हो सकती, right. Then, by the time he had got up in the morning, had a ba- bath and come out to have his breakfast, the horror of the previous night had faded from his memory. Now, आराम से नेक्स्ट डे जब वो सोकर उठा, ठीक है, नहाया वहाया अपना मस्त, तो रात में जो भी हुआ था वो सारा हॉरर उसके दिमाग से चला गया था। Iswaran greeted him at the door with his lunch packet and his bag. Now, Iswaran उसको मिलता है, ग्रीट करता है, किसके साथ? लंच पैकेट के साथ और उसके बैग के साथ। Just as Mahendra was stepping out, Iswaran grinned and said, जैसे ही महेंद्र बाहर जाने वाला था, iswaran ने एक स्माइल दी, ग्रिन, एक विकेट सी स्माइल दी। He said, sir, remember the other day, आपको याद है जब मैं आपको फीमेल घोस्ट के बारे में बता रहा था जिसके हाथ में एक फीटस था? You were so angry with me for imagining things. आप मुझ पर गुस्सा हो रहे थे उसके बारे में। Well, you saw her yourself last night. आपने खुद उसे देखा था रात को, है ना? I came running hearing the sound of moaning that was coming from your room. मैं भागता हुआ उस साउंड के पीछे आया जो आपके रूम से आ रही थी, एक मोर्निंग साउंड आ रही थी। A chill went down Mahendra spine. Mahendra के पूरे स्पाइन में चिलिंग एक्सपीरियंस उसको मिल गया। चिल का मतलब है एज if कि वो कुछ फील ही नहीं कर पा रहा था, ही गॉट नम्ब। होता है ना कई बार हम डर जाते हैं तो गूजबम्स हमें आ जाते हैं, तो बिल्कुल ऐसा एक्सपीरियंस किया महेंद्र ने। He did not wait for Iswaran to complete his sentence. यहाँ तक कि उसने iswaran को अपना सेंटेंस भी कंप्लीट नहीं करने दिया था। He hurried away to his office and handed in his papers, resolving to leave the haunted place the very next day. और नेक्स्ट डे वो क्या डिसाइड कर लेता है उसी मोमेंट में कि भाई अगले दिन से मैंने तो यहाँ नहीं रहना है। He straight away went to his office and handed over the resign कि मैं अब ये काम नहीं करूंगा, I am leaving this place, भाई मुझे रहना ही नहीं है इस जगह पर। तो यहाँ से that is the end of the chapter. तो आपको क्या समझ में आया? सी एज सच कोई बहुत बड़ा मॉरल नहीं है, बट एक लेसन ये आपको जरूर देता है कि भाई स्टोरी टेलिंग का जो आर्ट है ना, As I have mentioned you right in the video, the animation part, storytelling is an art. It's an art basically जो क्या करता है, ढेर सारी इमेजेस या कहो ऑडियोज, या आपने यहाँ पर देखा कि भाई कोई फियर आपके दिमाग में पेंट कर देता है, है ना। और इस सबके बस की बात नहीं है। iswaran ने ये करके दिखा दिया कि ऐसा इम्पैक्ट पड़ा कि भाई महेंद्र जो इनिशियली खुद को ब्रेव समझता था, he thought of resigning and leaving that place. अपने लाइफ में इतना बड़ा चेंज उसने करने को वो रेडी हो गया था। तो इसका इम्पैक्ट आप समझ सकते हो, स्टोरी टेलिंग का इम्पैक्ट, राइट। देन एक मैसेज जो हमें यहाँ से मिलता है कि भाई we should not believe in superstitions, है ना। इस तरह की चीज़ों पर हम लोगों को बिलीव नहीं करना चाहिए, बिकॉज ये अल्टीमेटली हमें ही नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है, हमारे लिए ही ये प्रॉब्लमेटिक हो जाते हैं। बिकॉज आप देख रहे हो आपकी iswaran की स्टोरी टेलिंग में फंसते हुए महेंद्र ने ऐसा डिसीजन ले लिया जो अल्टीमेटली उसकी लाइफ को इम्पैक्ट कर गया। अब जॉब उसने छोड़ दी, सोचो सुपरवाइजर था वो, वो जॉब ही उसने छोड़ दी, right. So this was the chapter. अब हम लोग करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, राइट। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप देखो, in what way is Iswaran an asset to Mahendra? अब महेंद्र iswaran के लिए असेट कैसे था भाई, कैसे उसके लिए रिसोर्स था? आप अच्छे से इसका आंसर कर सकते हो। Iswaran was an asset he because he proves to be, देखो किस तरह से आंसर करना है। Iswaran proves to be an asset to Mahendra as he provides care, companionship and works for him. देखो ये तीन फ्रेजेस या तीन कीवर्ड्स मैं कहूँ आपके लिए जरूरी है। iswaran एक रिसोर्स था महेंद्र के लिए, कैसे? बिकॉज वो केयर भी करता था, देन कंपेनियनशिप, फ्रेंडशिप की तरह भी उसको, एक फ्रेंड की तरह भी उसने हेल्प किया। महेंद्र अदरवाइज अकेले कैसे रहता, एक बहुत बड़ा वेपन था iswaran महेंद्र के लिए, राइट। और उसके लिए काम करता था। क्या काम करता था? He cooks, washes his clothes and chats with his master, अपने मास्टर के साथ थ्रू आउट चैट करता था। एंड मैनी एनेक्डोट्स, क्या शेयर करता था? स्टोरीज भी सुनाता था, बहुत सारे किस्से भी सुनाता था। That is how he was an asset to Mahendra. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Then in the story Iswaran the storyteller, do you think Mahendra was a fussy man? Give reasons for your answer. क्या लगता है महेंद्र बहुत ज्यादा नखरे वाला इंसान था? हमने पढ़ा था ये, Mahendra was a simple man, है ना। वो कोई भी इस तरह का फस क्रिएट नहीं करता था। बहुत ही चैप्टर में क्लियरली दिया हुआ है कि उसके नीड्स जो थे वो बहुत सिंपल थे, है ना। और वो हर तरीके के सिचुएशन में एडजस्ट कर लेता था, कोई भी ऑड कंडीशन हो, चाहे एक टेंट, चाहे एक टेंट में रहना हो, एक स्टोन क्वारी में, और an ill equipped circuit house, या फिर किसी भी बहुत ही बुरी तरह से मैनेज्ड सर्किट हाउस में।
Then you have to describe the character of Iswaran. सबसे इंपॉर्टेंट हमारा मेन जो कैरेक्टर है, हीरो है हमारे इस चैप्टर का, वो है Iswaran. तो हम उसके बारे में कैसे कैरेक्टरिस्टिक uh, उसका क्या लिखेंगे, पूरा कैरेक्टर स्केच हमें ड्रॉ करना है। तो लॉन्ग आंसर टाइप में भी आपको ये क्वेश्चन आ सकता है। सबसे पहला तो देखो, क्योंकि वो महेंद्र की तरफ डिवोटेड था, तो जो सबसे की पॉइंट्स हमारे लिए हैं, वो एक लॉयल इंसान था, हार्ड वर्किंग था, because काम से वो नहीं डरता था। इतने अलग अलग हमने देखा हाउस होल्ड कोर्स, वो सब कुछ कर लेता था। And resourceful man, resourceful man आप असेट वाले आंसर से ये हेल्प ले सकते हैं कि वो एक असेट था महेंद्र के लिए, हु नेवर कंप्लेंट, जो कभी भी कंप्लेन नहीं करता था। अब महेंद्र बीइंग अ सुपरवाइजर, उसको अलग अलग जगह जाना पड़ता था, तो देखो कोई और होता सर्वेंट तो यार कितना कंप्लेन करता, सर मैं नहीं आऊँगा, आप यहाँ जा रहे हो कभी वहाँ जा रहे हो, लेकिन ही नेवर कंप्लेन। हो गया सबसे पहला important. He made any place feel like home, कोई भी जगह हो वो उसको बिल्कुल घर की तरह बना देता था। Even in the middle of nowhere, चाहे वहाँ कुछ भी ना हो, डेसोलेटेड एरियाज को भी। His cooking skills were magical, उसके जो कुकिंग स्किल्स थे वो मैजिकल थे, amazing. As he could wipe up as he could whip up delicious dishes with fresh ingredients seemingly out of thin air. और बहुत ही डिलीशियस डिशेस वो बना लेता था, और इंग्रेडिएंट्स कहाँ से लाता था ये तो किसी को नहीं पता। इतना टैलेंटेड था कि भाई किसी भी सिचुएशन में कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम में वो आराम से अपना कुकिंग जो है बढ़िया से कर लेता था। Iswaran was also a captivating storyteller. देखो ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि Iswaran एक बहुत ही अच्छा स्टोरी टेलर था। Inspired by his love for Tamil thrillers, जिसका इंस्पिरेशन उसे कहाँ से मिलता था, उसके तमिल थ्रिलर्स से, which he used to read during his free time. Weaving tales full of surprises and suspense, और जिसमें से वो स्टोरीज बनाता था जिसमें सरप्राइज भी होता था, सस्पेंस भी होता था। And despite his mischievous side, although देखो यहाँ पर थोड़ा मिसचीफ, शैतानियाँ नो डाउट वो करता था अपनी स्टोरीज के थ्रू, बड़ी बड़ी बातें बोल दी, कुछ भी बोल के देखो महेंद्र को बोल के डरा दिया। He cared deeply for Mahendra and was also great and was always great company. तो वो सब अगर साइड में रखा जाए तो वो महेंद्र की जेन्युइन केयर करता था और उसका बहुत अच्छा एक फ्रेंड या कह लो कंपनी साबित हुआ, साथी। ठीक है, कंपनी वो ऑफिस वाला कंपनी नहीं है, साथी जिसे हम कहते हैं। Mahendra calls ghosts or spirits a figment of the imagination. What happens to him on a full moon night? देखो महेंद्र ने क्या बोला था कि भाई ये सब क्या होता है, घोस्ट एंड स्पिरिट्स, ये सब हमारे दिमाग का बस एक, हम ही खुद सोचते रहते हैं, तो it's just our imagination and nothing else. लेकिन उसको फुल मून नाइट के दिन क्या हुआ भाई, कहाँ गई उसका, उसका ये सारा का सारा thought. Mahendra was a practical man. Mahendra जो था वो एक प्रैक्टिकल मैन था, ठीक है। वो Iswaran को हमेशा बोलता था कि यार ये घोस्ट वोस्ट ये सब चीज़ों पे बिलीव मत करो, considering them mere products of the imagination, कि भाई ये सब चीज़ें ना हमारे दिमाग ही बनाता है, ठीक है, और कुछ भी नहीं है।
However, one night, लेकिन एक दिन, एक, एक रात को क्या हुआ, as the full moon shone brightly, shone is the past tense of shine, full moon था उस दिन, महेंद्र वाज अवेकन्ड, महेंद्र उठा था किस वजह से, a low eerie moan near his window, एक अजीब सी डरावनी सी स्ट्रेंज साउंड की वजह से ही गॉट अप, ठीक है। Moan is a cry. At first he thought it might be a cat hunting for mice. पहले तो उसको लगा कि यार कोई कैट शायद किसी चूहे के पीछे गई है। The sound was too strange for that, लेकिन बहुत ही अजीब साउंड थी। He peered out the window and saw a dark shadowy figure holding something in its arm. और जब उसने बाहर झांका विंडो से, उसको क्या दिखा, एक डार्क शैडोई सा कुछ भी, आपने देखा ना, मैंने अभी आपको फोटो भी दिखाई थी, एक डार्क शैडोई फिगर देखा जिसके हाथ में कुछ था। फियर ग्रिप्ड हिम, डर ने उसे पकड़ लिया, होल्ड हिम, ठीक है, to hold, right. And he recoiled in terror, और वो डर से पूरी तरह बंध गया। ओके, ही वाज फ्राइटेंड भी आप लिख सकते हो। Later he tried to rationalise it, बाद में जब उसने सोचा यार सही गलत क्या है, believing it was a trick played by his own mind, dismissing the supernatural encounter. Next day आपने देखा ना कि जब वो सोच रहा था कि यार नहीं नहीं ये सब मेरे ही दिमाग का सारा कुछ फिगमेंट है और कुछ नहीं है, सबकॉन्शियस माइंड का ट्रिक है, दैट इज इट। लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ, उसको वो रिजाइन करके चला जाता है, लेकिन ठीक है, okay. Did Mahendra really see the ghost? क्या महेंद्र ने सच में कोई घोस्ट देखा था? चैप्टर के एंड तक यही क्वेश्चन आपका रहा होगा कि क्या सच में कोई था क्या? तो क्या आपको लगता है करेक्ट आंसर होगा? Mahendra didn't see the ghost, Mahendra ने कोई भूत नहीं देखा था, ठीक है, कोई था ही नहीं, because there wasn't any. But Iswaran's narration had made a deep impact on him. ये सब क्या था कि iswaran की नरेटिंग एबिलिटीज थी, इतना अच्छा उसने नरेट किया कि उसके दिमाग में अब यही चीजें चलने लगी। Iswaran had described the guest vividly, ठीक है, जो गेस्ट था वहां पे एक्चुअली में कौन, द घोस्ट, ठीक है, उसको ऐसे विविडली इतना ज्यादा डिस्क्राइब कर दिया कि भाई वो कैसा क्रीचर था, कैसा प्रेजेंटेड था, क्या उसके हाथ में था। He just hallucinated the ghost, तो उसको बस एक इमेजिनेशन हुआ, उसने हैलुसिनेट कर लिया, विजुअलाइज कर लिया कि यार ये घोस्ट जो है ये सच में एग्जिस्ट करता है। तो रियल में महेंद्र ने कोई भूत नहीं देखा था, ठीक है। हम सबके साथ होता है, हम बहुत ज़्यादा अगर कंटिन्यूस कोई हॉरर मूवीज देख लेते हैं तो कुछ टाइम तो भाई डॉल देख के भी डर लगने लगता है कि, कि क्या पता ये उठ के बोले hi Deepika how are you, imagine, है ना। तो this was the chapter and we covered all the important questions जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, राइट।